अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू कर देते हैं। और you know chapter का नंबर है 19 और ये एक नज़्म है और नज़्म का नाम है Nanhi pujaran, Nanhi pujaran, ठीक है। बहुत ही तेज़ आंधी और भयानक मौसम बना हुआ है गाइस, और ऐसे भयानक मौसम में मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ, प्रयत्न कर रहा हूँ, ठीक है। सो गाइस चलिए फिर शुरू करते हैं कार्यक्रम। एक नन्ही मुन्नी सी पुजारन, पतली बाहें पतली गर्दन, भोर भये मंदिर आई है, आई नहीं है माँ लाई है। वक्त से पहले जाग उठी है, नींद अभी आँखों में भरी है, आँखों में तारों की चमक है, मुखड़े मुखड़े पर चांदी की झलक है। ठीक गाइस, कैसी सुंदर है क्या कहिए, नन्ही सी एक सीता कहिए, धूप चढ़े तारा चमका है, पत्थर पर एक फूल खिला है। ठीक गाइस, मैं ज कहता हूँ तो सॉरी फॉर that, थोड़ा सा इंटरेस्ट लाने के लिए करता हूँ। चांद का टुकड़ा फूल की डाली, कमसिन सीधी भोली भाली। तो गाइस इसका हम सॉल्यूशन भी कराएंगे अभी, ठीक है। पहले इसको पढ़ लेते हैं। और कोई ऐसा टफ वर्ड या कैसा मतलब गंभीर शब्द, गंभीर मतलब सीरियस शब्द या कोई भी कठिन शब्द अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो उस लफ्ज़ का मायने आप कमेंट बॉक्स में करके पूछ सकते हैं, ठीक। कान में चांदी की बाली है, हाथ में पीतल की थाली है, दिल में लेकिन ध्यान नहीं है, ओ सॉरी, पूजा का कुछ ज्ञान नहीं है। कैसी भोली और सीधी है, मंदिर की छत देख रही है, माँ बढ़कर चुटकी लेती है, यानी मजाक करती है उसके साथ या हंसी करती है, चुपके चुपके हंस देती है। हंसना रोना उसका मजहब, उसको पूजा से क्या मतलब, खुद तो आई है मंदिर में, मन है उसका गुड़िया घर में। ठीक गाइस, और शायर का नाम है इसरारुल हक मजाज। ठीक गाइस, चलिए अब शुरू करते हैं you know अगला पार्ट, ठीक है, और देखते हैं यहाँ से। अब शुरू करते हैं एक्सरसाइज। तो देखिए यह है लफ्ज़ और मायने, ठीक। यह है वर्ड पहला पुजारन यानी कि पूजा करने वाली, भोर यानी सुबह, ठीक है, मुखड़ा यानी चेहरा, सीता यानी रामचंद्र जी की बीवी का नाम, ठीक, धूप चढ़े दिन चढ़े, कमसिन कम उम्र, ठीक, ध्यान गहरी तवज्जो, ठीक है, ज्ञान इल्म, ठीक है ना।
गाइस बहुत तेज़ बारिश हो रही है, शायद बारिश की आवाज़ आ रही हो या हवाओं को चलने की आवाज़ आ रही है। तो बहरहाल इस नज़्म में शायर ने एक नन्ही मुन्नी बच्ची की फ़ितरत की अक्कासी की है। फ़ितरत यानी आदत, अक्कासी यानी कि रिफ्लेक्शन डाला है, उस पर रिफ्लेक्ट किया है, ठीक है। उसकी माँ उसे मंदिर ले जाती है, लेकिन उसका दिल गुड़िया घर में लगा रहता है, ठीक है। तो गाइस तेज़ बारिश के बीच हम अपना कार्यक्रम शुरू कर रहे हैं। सोचिए, बताइए और लिखिए। यह है क्वेश्चन और आंसर, ठीक है ना। तो देख लीजिए, ये है, तीन इधर हैं और बाकी उधर हैं, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है you know. तो गाइस सवाल नंबर एक, you know देख सकते हैं आप, इस नज़्म में Nanhi pujaran किसे कहा गया है, ठीक है। तो जवाब देख सकते हैं आप, ठीक है। इस नज़्म में Nanhi pujaran एक छोटी सी, ठीक है, बच्ची को कहा गया है। अब गाइस देखते हैं सवाल नंबर दो की तरफ। शायर ने आंखों में नींद भरी होने की क्या वजह बयान की है? तो जवाब है, शायर ने आंखों में नींद भरी होने की ये वजह बयान, ये वजह बताई है कि वक्त से पहले उठने से या उठने की वजह से नींद पूरी नहीं हो सकी है, ठीक। तो ये सवाल नंबर तीन है, नज़्म में सीता और चांद का टुकड़ा किसे कहा गया है, ठीक। अब देखिए गाइस, जवाब है नन्ही बच्ची को सीता और चांद का टुकड़ा कहा गया है, ठीक है। तो गाइस सवाल नंबर चौथा है, you know that very well, आप समझ सकते हैं, ठीक है। शायर ने Nanhi pujaran के बारे में क्या कहा, क्या क्या बातें बताईं, ठीक। तो जवाब देख लेते हैं। शायर ने Nanhi pujaran, ठीक है, ये सिंगल है और ये तीन नुक्ते हैं पे का, ठीक है। पुजारन के बारे में बहुत, ठीक है, ये लिखा है बहुत सी अच्छी बातें बताई हैं। शायर ने बच्ची की तारीफ़, ठीक है, पेश पलटते हैं, करते हुए कहा है कि बच्ची बहुत खूबसूरत और फूल की डाली जैसी नाजुक है। फूल की, फूल की डाली, चलिए आप लिख लीजिए, है ना, या फूल की तरह नाजुक है, फूल की तरह लिख दीजिए। शायर ने बच्ची को मासूम बताया और कहा है कि मासूम, भोले भाले को मासूम ही बोलते हैं, ठीक है। कहा है कि बच्ची को बड़ों की तरह इल्म नहीं है, इल्म यानी कि ज्ञान, बहुत भोली है, ठीक है, इल्म नहीं है कौमा फिर बहुत भोली है, ये सब बातें बताई हैं, ठीक है। उसके बाद गाइस आगे देखते हैं you know सवाल नंबर पाँच, माँ बढ़कर चुटकी लेती है का क्या मतलब है, है ना। तो जवाब है गाइस, माँ बढ़कर चुटकी लेती है का ये मतलब है कि माँ भी समझती है कि नन्ही बच्ची को कुछ नहीं पता, और वो और वो भी उसको देखकर हंस रही हैं, उसकी मम्मी हंस रही हैं, ठीक है। उर्दू में सिंगल आदमी के लिए भी हैं लगा देते हैं, लेकिन और लैंग्वेज में यानी इंग्लिश में आर नहीं लगाते, आर आता है प्लूरल सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। ठीक, हमसे बड़े जो होते हैं उनके लिए हैं लगाते हैं। जैसे हम मैं, मैं कहता हूँ कि राजा आ रहा है, राजा एक आदमी है, अब मेरी उम्र का है तो ठीक है कह, कह सकता हूँ मैं, लेकिन राजा अगर बड़े हैं, राजा साहब हैं, असल राजा हैं, तो हम कहेंगे राजा साहब आ रहे हैं, आ रहे हैं, हैं लगाएंगे, लेकिन वो सिंगुलर ही हैं तब भी लगाएंगे इज्जत देने के लिए, ठीक। ये अदब का तकाजा है, तकाजा का मतलब होता है डिमांड। सवाल नंबर छः है, Nanhi pujaran का मन कहाँ है? जवाब है Nanhi pujaran का मन गुड़िया घर में है, ठीक। गाइस अब शुरू करते हैं you know आगे की एक्सरसाइज का सॉल्यूशन देख। तो गाइस ये क्वेश्चन तो हो गया सिक्स, ठीक। अब देखते हैं नीचे दिए हुए मिसरों को मुकम्मल कीजिए। मिसरा बोलते हैं शेर व शायरी का एक पोइट्री या नज़्म या पोइट्री है ना, एक ही बात है, उसकी एक लाइन को बोलते हैं मिसरा। आँखों में तारों की चमक है, नन्ही सी एक सीता कहते, चांद का टुकड़ा फूल की डाली, पूजा कुछ ज्ञान नहीं है, माँ बढ़कर चुटकी लेती है, उसको पूजा से क्या मतलब। ठीक गाइस, तो समझ सकते हैं ये तारों हैं फिल इन the blanks में, ये सीता है, ये खाली जगह पे फूल है, ये ज्ञान है, ये चुटकी है, ये पूजा है। अब आगे देखते हैं क्या है। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों की जमा यानी कि प्लूरल खानों के मुताबिक लिखिए, ठीक। तो देख सकते हैं गाइस, you know यहाँ लिखा हुआ है पहले से ही गुड़िया का गुड़ियाओं है ना, या गुड़ियाएँ जो भी है बहरहाल। थाली का थालियाँ मैंने लिख दिया यहाँ पे, डाली का डालियाँ, आँख का आँखें, ठीक, बाली का बालियाँ, मुखड़ा का मुखड़े, ठीक है। और गाइज अब देखते हैं you know नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए और खाली जगहों में लिखिए। सो गाइज आप समझ सकते हैं ध्यान एक वर्ड है जिसका मतलब होता है ध्यान, यानी कि ख़बरदार रहना या ध्यान देना या you know समझ सकते हैं आप। हमें किसी की बात ध्यान से सुननी चाहिए, हमें किसी की भी लगा सकते हैं guys, you know that very well. दूसरा है वर्ड थाली, वही थाली जिसमें आप खाना खाते हैं या कुछ भी खाते हैं रख के। मैं शीशे की थाली में खाता हूँ, तो जो ऐसा करते हैं ज़रा ध्यान से, नहीं तो टूट जाएगा। ज्ञान, ज्ञान का मतलब होता है उर्दू में इल्म होता है और you know English में नॉलेज बोलते हैं, ठीक है। हर रोज़ कोई ना कोई ज्ञान ज़रूर सीखना चाहिए, है ना, सही बात है ये। मज़हब यानी कि रिलीजन, मैं इस्लाम मज़हब का मानने वाला हूँ। यहाँ पे आप इस्लाम की जगह पे हिंदू भी लिख सकते हैं, सिख भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नींद, नींद है ना, नींद बहुत खूबसूरत चीज़ है या खूबसूरत चीज़ होती है, होती लिख देता हूँ यार, होती है, है ना, ट्रुथ, ये ट्रुथ है, ठीक है। सो गाइस अब देखते हैं पेज पलट के आगे क्या है।
सो गाइस देख सकते हैं इसमें क्या लिखा है, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों के नीचे उनके मुतज़ाद लिखिए, ठीक है। मुतज़ाद देखिए, पतली का मोटी, हंसना का रोना, और फूल का कांटे, कम का ज़्यादा, सीधी का उल्टी, अगर उल्टी नहीं दिख रहा तो ऐसे लिखते हैं उल्टी, ठीक है। धूप का छाँव, अगर छाँव नहीं दिख रहा तो ऐसे लिखते हैं छाँव, चे दो चश्मी है और छा और वाह पे हमज़ा और ये नून गुन्ना, ये हो गया छाँव। और कांटे नहीं दिख रहा तो देखिए काफ अलिफ का नून और टे, बड़ी ये ज़र टे, कांटे, ठीक है। ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे दिए हुए गलत इमला में लिखे हुए लफ्ज़ों को दुरुस्त कीजिए, यानी कि रॉन्ग वर्ड लिखे हैं, ये रॉन्ग लिखे हैं और यहाँ पे राइट मैंने लिखे हैं। मज़हब में है ना बड़ी ही नहीं आता, छोटी ही आता है तो मज़हब ये लिखा। मतलब में ते नहीं आता तो ही आता है तो ये मतलब हो गया। खो खुद में खे आता है, खो नहीं आता है, ठीक है। और ये उर्दू वाले ही समझ सकते हैं खा और खा में क्या फ़र्क होता है, ठीक। उसके बाद क्योंकि हिंदी में होता नहीं है एक्चुअली में ये, है ना। वक्त में छोटी काफ है और बड़ी काफ होता है वक्त में, हालांकि ये सही है या गलत है, या गयान नहीं होता है, ज्ञान होता है, ठीक गाइस। और पुजारन नहीं होता है, पुजारन होता है, पुजारन, ठीक गाइस। ज़ मैं कहता हूँ ताकि you know that, अभी मैंने बताया था क्यों कहता हूँ। बहरहाल Nanhi pujaran के बारे में पांच जुमले लिखिए, ठीक है। तो देखिए मैंने लिखे हुए हैं, Nanhi pujaran मन की साफ है, यानी भोली है इसलिए। Nanhi pujaran को पूजा करनी नहीं आती क्योंकि वो बहुत छोटी है इसलिए, है ना, क्योंकि मैं इसलिए बोल रहा हूँ अपनी तरफ से, हालांकि बस, बस हमने लिखना है खाली। Nanhi pujaran की दोस्ती गुड़िया से है, जैसा कि सभी बच्चों का ऐसा ही हाल है। Nanhi pujaran सुबह देर तक सोती है, ठीक है, Nanhi pujaran सुबह देर तक सोती है। अगला है गाइस, Nanhi pujaran की अभी कोई जिम्मेदारी नहीं है, ठीक। सो गाइस ये तो कहानी यहाँ ख़त्म होती है, आगे देखते हैं कुछ है कि नहीं। ओ है, है, देखिए क्या है, हम पढ़ते हैं इसको। बुलंद आवाज़ से पढ़िए और खुशखत लिखिए। खुशखत का मतलब होता है अच्छी राइटिंग में लिखिए, और बुलंद बोलते हैं ऊंची आवाज़, यानी कि तेज़ आवाज़, ऊंची आवाज़ में बोलिए, ज़ोर से बोलिए, ठीक है। बहरहाल बोलिए चाहे मत बोलिए, लेकिन इसको लिखना ज़रूर है। ये देखिए एक वर्ड है मतलब, ये ध्यान, ये भोर भय यानी कि सुबह हुई, बिल्कुल सुबह पौने चार वाली, चार बजे के बाद वाली, ठीक है। थाली झलक, गर्मियों में चार बजे पौने चार बजे भोर होती है, और सर्दियों में you know और शायद पाँच बजे होती है। बहरहाल टाइम बदलता रहता है मौसम के हिसाब से। हम्म, ठीक है, इसको लिख लेंगे इस तरीके से, और ये मैंने छोड़ दिया है, है ना, तो आप इसको लिखिएगा। बहरहाल तो अब कहानी यहाँ ख़त्म होती है, ठीक है गाइस। खे से ख़त्म होता है, खे से ख़त्म नहीं होता है। जो ख़त्म बोलते हैं वो गलत बोलते हैं, उनको उर्दू नहीं आती इसका मतलब, और जो ख़त्म बोलते हैं यानी उनको सही उर्दू आती है। अब देखिए guys, you know that very well, अच्छे ख्यालात इसको हम next you know next time हम इसको अपलोड करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं, आज इतना ही।
उम्मीद है गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई हो, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जिसका नाम है Urdu With Zia, और इन सभी वीडियोस को जो हमारे चैनल पर हैं उनको उन तक पहुंचाइए जिसको इसकी ज़रूरत है। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।